है ना दोस्तों, बहुत ही अच्छी रबड़ी। ये देखिए एकदम परफेक्ट बनी हुई है। हेलो दोस्तों, vedshi kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे रबड़ी, वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से, एकदम सी आसान और बेसिक रेसिपी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल के नीचे दिए हुए बेल बटन को ज़रूर दबाएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको यहाँ पे दो तरीके की रबड़ी दिख रही होगी। बड़े बाउल वाले में मैंने केसर का दूध मिलाया है और छोटा वाला एकदम सिंपल ओरिजिनल टेस्ट वाली है। इसमें मैंने कोई भी फ्लेवर ऐड नहीं किया है। चलिए जल्दी से रबड़ी बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। रबड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है दूध। ये डेढ़ लीटर दूध है। इसे आप किसी कढ़ाई या बड़े बर्तन में बना सकते हैं। मैं इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए बॉईल कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इसकी साइड्स पे भी लग रहा है। हमें इसे हटाते हुए जाना है। इसको बनने में लगभग तीस से पैंतीस मिनट लगते हैं। आप इसे लगातार चलाते हुए बनाइए ताकि ये नीचे लगे नहीं और दूध जले नहीं। देखिए दूध लगातार बॉईल हो रहा है और अब साइड से इस टाइप से मलाई हटाते जाइए। यहाँ पे आपको फुल फैट दूध लेना है, कोई भी इसकी क्रीम या मलाई वगैरह कुछ भी नहीं निकलवानी है, तभी आपकी रबड़ी बहुत अच्छी बनेगी। और अगर आपको खुरचन वाली रबड़ी बनानी है तो आप साइड्स में लगी मलाई को हाथ निकालते जाइए किसी बाउल में, उससे आपकी खुरचन वाली रबड़ी तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं दूध का लेवल कम हो रहा है। पहले मैंने बहुत ज़्यादा दूध लिया था, अब ये पक के बहुत थोड़ा सा हो रहा है, दूध गाढ़ा भी हो रहा है। बहुत से लोग इसमें पहले से ही चीनी ऐड कर देते हैं, लेकिन आप सबसे लास्ट में करिए क्योंकि दूध ऑलरेडी बहुत मीठा हो जाता है, तो इससे आपको चीनी की मात्रा पता चल जाएगी। आप इसे बिना चीनी ऐड किए हुए भी खा सकते हैं। देखिए दूध लगातार कम होता चला जा रहा है।
हम इसे एक बार और चला देते हैं। ये देखिए दूध लगभग आधा हो चुका है। ये देखिए अब हमारी रबड़ी की प्रोसेस बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। ये देखिए हमारी रबड़ी तैयार है। अब मैंने इसमें डाली है थोड़ी सी चीनी। मैंने इसमें चार चम्मच चीनी डाली हुई है और बड़े वाले बाउल में केसर का दूध डाला हुआ है, इसलिए वो येलो लग रहा है। आप इसमें कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, या Rose water डाल दीजिए। मैंने कुछ भी नहीं डाला, एकदम ओरिजिनल पिस्ता और बादाम को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाला हुआ है। आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। आप इसमें Rose water, केवड़ा एसेंस या फिर इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जो भी फ्लेवर पसंद हो। मैंने नेचुरल रखा है, मुझे नेचुरल ही पसंद है। आप इसे ठंडा करके एंजॉय करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिले। Thank you.